नमस्कार, आप देख रहे हैं एबीसी अर्निंग हब, मैं amit bhobhia. दोस्तों, आज हम बात करेंगे कि भारत के कौन-कौन से राज्यों में Lottery legal है, यानी कि उसे वहां पर कानूनन मान्यता है। इसी के साथ हम दूसरी बात यह भी करेंगे कि क्या इन राज्यों की Lottery कोई और प्रदेश का जहां पर legal नहीं है वो व्यक्ति खरीदता है तो उसे इनाम मिलेगा या नहीं मिलेगा, और कौन-कौन से राज्य ऐसे हैं जहां पर अड़चन आती है इनाम मिलने में। तो इस बारे में दोस्तों आज आपको बताएंगे। सबसे पहले बात करते हैं उन राज्यों के बारे में जहां पर Lottery कानूनन legal है। तो आपको बता दूं, भारत में तेरह राज्य हैं जहां पर कानूनन Lottery को मान्यता है, जहां पर कानूनन Lottery जो है वो legal है। उसमें नाम है असम, अरुणाचल प्रदेश, गोवा, केरला, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, मणिपुर, मेघालय, मिजोरम, नागालैंड, पंजाब, सिक्किम और वेस्ट बंगाल। ये वो तेरह राज्य हैं जहां पर भारत में Lottery legal है। यहां की सरकारों के अलग-अलग नियम हैं Lottery के, और वो राज्य के ऊपर निर्भर करता है कि वो किस नियम के तहत अपने यहां की Lottery को चलाना चाहती है। तो अब बात करते हैं कि भाई इन राज्यों से अगर बाहर का व्यक्ति है, मान लीजिए उत्तर प्रदेश का व्यक्ति पंजाब से कोई Lottery खरीदता है तो क्या उसे इनाम मिलेगा? मान लीजिए कोई भी व्यक्ति केरला से Lottery खरीदता है तो क्या उसे इनाम मिलेगा? कोई व्यक्ति नागालैंड की Lottery खरीदता है तो क्या उसे इनाम मिलेगा? इस बारे में थोड़ा समझते हैं। तो आपको बता दूं, भारत के जो तेरह राज्य हैं जहां पर Lottery legal है, वहां से आप Lottery खरीद सकते हैं और आपको इनाम मिलेगा भी, लेकिन कुछ राज्यों की विशेष कंडीशन है। वो कंडीशन कैसी है? अगर आप उत्तर प्रदेश के हैं और पंजाब से Lottery खरीदते हैं तो आपको वहां पर क्लेम करोगे कोई दिक्कत नहीं आएगी। पंजाब, पंजाब Lottery इसीलिए फेमस है क्योंकि वहां पे क्लेम में कोई दिक्कत नहीं। अगर आप केरला की Lottery खरीदते हैं, तेरह राज्यों में किसी भी किसी की खरीदिए कोई ज्यादा दिक्कत नहीं आती, लगभग आपको प्राइस क्लेम हो जाता है। लेकिन आप केरला की अगर Lottery खरीदते हैं तो वहां पर सबसे बड़ी समस्या आती है, और वो समस्या ये है कि जब आप क्लेम करने के लिए एप्लीकेशन देंगे और अगर आप आउट ऑफ केरला स्टेट से हैं तो वो आपसे पूछेंगे कि आपने Lottery कब खरीदी, तो आप बताएंगे कि मई के महीने में हमने Lottery खरीदी थी, तब आपकी Lottery आई हुई थी। फिर वो आपसे पूछेंगे कि आप जब केरला आए तो आपके पास कोई रेलगाड़ी का टिकट होगा, किसी पेट्रोल पंप से पंप से तेल भरवाया होगा उसका टिकट होगा, कोई होटल में ठहरे हो उसका बिल होगा, तो वो हमें शो कर दीजिए। तो वहां पर बिल शो करना होता है। और ये रिस्ट्रिक्शन उन्होंने क्यों लगाई? उन्होंने इसलिए लगाई ताकि ऐसा ना हो कि केरला का कोई डिस्ट्रीब्यूटर पूरे भारत में ऑनलाइन बेच रहा हो।
और लोग ऑनलाइन ही खरीद कर वहां पर चले जाते हों। इसलिए उसने रिस्ट्रिक्शन लगाई कि अगर आपको Lottery चाहिए तो आपको हमारे यहां पर केरला में आना होगा, यहां से Lottery लेनी होगी, फिर वापस जाना होगा, फिर आपको इनाम मिलेगा, तब फिर आपको केरला आना होगा। तो ये केरला सरकार का नियम है। यहीं से एक बात निकल कर आती है कि इसका मतलब भारत में online lottery के ऊपर बैन है। उस बारे में, यानी कि online lottery में फ्रॉड कैसे होता है, बैन है या नहीं है, क्या-क्या रिस्ट्रिक्शंस हैं, इस बारे में बात करेंगे हम अगली वीडियो में। तो ये वीडियो कैसी लगी कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा और जो भी आपके सवाल हों कमेंट सेक्शन में भेजिएगा। ईमानदारी के साथ, सच्चाई के साथ, बिना किसी लाग लपेट के हम आपको हर बात बारीकी से बताएंगे। और इसी के साथ एक बात का ध्यान रहे, हमारे चैनल पर और भी कई वीडियोस हैं, उनके बारे में भी वीडियो जरूर देखें और Lottery के बारे में अच्छी नॉलेज जरूर लें। देखते रहिए एबीसी अर्निंग हब।